वारांचे गाने मतलब हफ़ते के दिनों के गाने हर हफ़ते में साथ दिन हैं हर दिन बच्चे एक के काम करते हैं और वो ये नजमों में बताया गया है देखो यहाँ पे चितर पहा एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, सहा यह देखो छे तस्वीर बनी है और उसी के बारे में बताया गया है अईका वो मना सुनो और बोलो पहले आप लोगों को नजमों को क्या करना है सुनना है उसके बाद उस नजमों को याद करना रहेगा गौर से सुनेंगे तमाम बच्चे गानी गपा गोस्टिंचा सोमवर आमच्या आवडीचा करती तुन परिसर्शिक्णाचा मंगणवार असे निरिक्षणाचा कागद माती विविध रंग बुदवारी आम्ही त्यातच दंग भाषना साथी जीतू उभा गुरुवारी जमली बाल सभा पाने फुले जंगल सफ्री सहलील जावू शुकर वारी खेलयात आनन्द वाटे भारी कवे आथ आमची शनी वारी शालेल सुटी रवी वारी मित्र येती खेलाईला घरी गानी गपा गोस्टिंचा सोमवर आमच्या आवडीचा गाणी गप्पा गोस्ट इंचा गाणी मन्जे काई यहां लिखा है गाणे वारांचे गाणे गाणे बता चुकी हूँ यहाँ पे मैं आप लोगों को लिखी नहीं मगर गीट वहफते के दिनों के गीट गाणी गप्पा गोस्ट इंचा गाणी यहनी गीट गप्पा मारना ब मतलब क्या करना बादचीत करना गोस्ट इंचा गोस्ट कितनी पीछे बहुत बार बता चुक्यूं गोस्ट मन्जे काई कहानी गानी गप्पा गोस्ट इंचा सोमार आमचा अड़ी चा सोम्वार हफ्ते का पहला दिन देखो बच्चो सोम्वार सोम्वार मतलब काँसा दिन पी पसंदीदा दिन कौन सा है सोमवार है पीर का दिन है इस दिन हम क्या करते हैं गीद गाते हैं बादचीत करते हैं कहानिया सुनते हैं इस तरह ये हमारा बड़ा पसंदीदा दिन है पीर का दिन गानी गप्पा गोस्किन चा सोमवार आम चा अवड़ी चा करती तुन पर इस तर सिखने आच्छा मंगडवार असे निरिक्षन आच्छा मंगडवार मतलब कौन सा दिन मंगल का दिन मंगल का दिन हमारा निरिक्षन का दिन रहता है निरिक्षन यानि मुशाहिदा देखो यहां दूसी तस्विर में बच्चे देखो कुछ देख रहे हैं सर्च कर रहे हैं तो यहाँ पे निरिशन का मतलब रहेगा मुशाहिदा तो यह जो बच्चे हैं मंगल के दिन क्या करते हैं परिसर परिसर यहनी माहूल माहूल में जितने भी काम होते हैं और आसपास उस सब चीजों को माहूल को देखकर सीखते हैं मंगल के दिन, जिसे हम माहूल का मुतालिया कहते हैं बच्चों, परिसर अभ्यास, माहूल का मुतालिया जो हमारा सब मजमून है, तो वही काम ये लोग मंगल के दिन करते हैं, माहूल का मुतालिया जो है, वो करते हैं, परिसर कोई माहूल के जर्ये सीखते हैं, मंगल के दिन, कागद माती विविध रंग, कागद मन्जे काई? कागज, माती मन्जे मिट्टी, विविध रंग, विविध यानी अलाग अलाग तरहा के रंग, अलाग अलाग रंग, कागद माती विविध रंग, कागज मिट्टी और अलाग अलाग रंगों की मदद से, बुद्ध के दिन हम लोग क्या करते हैं कागज, मिट्टी और अलग-अलग रंगों से मुक्तलिफ चीजें बनाते हैं देखो तस्वीर में, तीसी तस्वीर में, सब बच्चे जमीन में बैटे हैं कुछ ड्राइंग वगएरा, कुछ ऐसा काम कर रहे हैं वो लोग तो बुद्ध के दिन वो लोग क्या करते हैं? कागज और मिट्टी और अलग-अलग रंगों की मदश से मुक्तलिफ चीजें बनाते हैं और सब को दंग में, दंग कर देते हैं, हैरत में डाल देते हैं समझा न बच्चो? बुद्ध के दिन क्या करते हैं बच्चे? मिट्टी और कागज की मदश से, रंगों की मदश से चीजें बनाते हैं अलग-अलग और सौमवार को क्या करते हैं? कहानी सुनते हैं, गपा मारते हैं, गीत गाते हैं और मंगल के दिन माहोल का मुतालिया करते हैं बुद्ध के दिन क्या करते हैं? कागस की मदद से, मिट्टी की मदद से, ड्राइंग बनाना, मुक्तलिफ चीजें बनाते हैं. बाशन साठि जीटू उभा, गुरुवारी जमली बाल सभा भाशन देना मतलब तक्रीर करना. जीटू ये कौन है? ये को यहां खड़ा है जीटू, ये बच्चे का नाम है जीटू. तो उभा उभा यानी क्या करना ये देखो क्या कर रहा है वो खड़ा है इसलिए वहाँ लिखाए उभा और बसा मतलब बैठना और उभा मतलब खड़े रहना बाश्रा साथी जीतू उभा जीतू जो है वो तक्रीर के लिए खड़ा है गुरुवारी जमली बाल सभा बाल सभा गुरुवार मन्जे कौन ता दिवसा है हाँ जुमिरात का दिन जुमिरात के दिन बच्चों की बाल सभा बाल यानी बच्चे सभा यानी मजलिस बच्चों की मजलिस बच्चों की सभा बैठती है और उसमें जीतू नाम का लड़का जो है वो तक्रीर सुनाता है समझ में आ रहा है ना बच्चों सबको जुम्राथ के दिन बाल सभा यानी बच्चों की मजलिस या गुरो जुम्राथ के दिन बच्चों की मजलिस या गुरो बैठता है और जीतू नाम का लड़का तक्रीर सुनाता है पाने फुले जंगल सफरी सालील जाओ शुकरवारी पान पान मनझे काई पान मनझे पत्ता फुले मनझे काई फूल जंगल सफरी सालील जाओ शुकरवारी शुकरवार मन्जे कौन तर दीवसा है शुकरवार है जुमा जुमा के दिन सब बच्चे सहल सहल मन्जे का है ट्रीप जिसको हम कहते है ना ट्रीप सैर करने जाना तो जुमा के दिन बच्चे जो है वो सैर के लिए निकलते हैं और जंगल में जाते हैं वहाँ पत्तो को देखते हैं फूलो को देखते हैं इस तरह उनका जुमा का जिन जो है वो सैर करने में गुजरता है समझ में आ रहे हैं न बच्चो हाँ खेले आत आनंद वाटे भारी कवयत आमची शनीवारी शनीवार जुमा के बाद कौन सा दिन आता है सनीचर सनीचर को मराठी में क्या कहते हैं शनीवार के दिन उनका कवाईद का दिन होता है कवयत मतलब कवाईद का दिन देखो यहाँ पे शनीवार के दिन देखो बच्चे कवाईद का हाँद कर रहे हैं यहां पर देखो सहालिला जाओ शुकरवारी, शुकरवार को देखो बच्चे जो है वो घूमने निकले हैं सयर करने निकले हैं और सनीचर के दिन कवायद का हाथ कर रहे हैं, अब देखेंगे हमारे यहां कवायद का हाथ हम लोग कप खेलते हैं? शुकरवार जुमा के दिन लेकिन ये बच्चे काप करते हैं सनीचर के दिन और उनको बड़ा आनंद मिलता है बड़ी खुशी मिलती है आनंद वाटे भारी उन्हें बहुत जादा खुशी मिलती है खेलने में कवायद का हाथ करने में सनीचर के दिन शाड़ेला सुट्टी रवीवारी मित्र येती खेडायला घरी शाड़ेला सुट्टी शाड़ा मंजे का है? इस्कूल शाड़ेला सुट्टी स्कूल की छुट्टी रवीवार के दिन हमारी छुट्टी कौन से दिन रहती है? हमारी चुप्टी भी रवीवार के दिन ही रहती है तो आर के दिन ही रहती है और जब हमारी चुप्टी होती है तो उस वक्त हम क्या करते हैं चितर पहा चितर मदे काय दिसाता है ते सांगा मुले काय करता है मुले खेडाता है मित्र यती खेडायला गरी सब मित्र जहें वो घर मित्र यहनी दोस्त जितने दोस्त होते हैं वो सब घर उपर एक घर में जमा होते हैं और वहाँ पर क्या करते हैं खेड खेडायला गरी घरो रहे हैं किरिकिट खेल रहे हैं ये सब काम कौन दिन होता है इतवार के दिन होता है समझ में आई बच्चो नजमों बहुत अच्छी नजमों है नजमों को याद करना है आप लोगों को और एक मरतबा देखेंगे पीर के दिन बच्चे क्या करते हैं गीद गाते हैं कहानिया जीतु नाम का जो लड़का है वो क्या करता है तक्रीर सुनाता है भाशन देता है गौर शुकरवार मंजे कौन ता दिवस जुमा का दिन जुमा के दिन बच्चे क्या करते हैं सैर के लिए जाते हैं ट्रिप के लिए जाते हैं और शनीवार के दिन क्या करते हैं कावायत कावा इत्वार का दिन है और इत्वार के दिन बच्चे क्या करते हैं खेलते हैं कूदते हैं मस्ती करते हैं समझा ना नजमों को याद करना है और इसके मानी और मतलब को अच्छी से समझना है और इसके अंदर जो दिनों के नाम है सोमवार मंगडवार गुधुवार गुरुवार शानिवार रविवार ये हफते के दिनों को अच्छी से याद करना है और उसको मराथी की कौपी में लिखना रहेगा